आज हम हमाई रसोई में बना रहे हैं वेज मियोनी सैंडवीच यह बहुत आसान तरीके से बन जाता है और उसमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है और आप इसे विदाउट फायर भी बना सकते हैं बिना गेज जलाय वाली रेसिपी भी कह सकते हैं लेकिन वैसे इसे शिमला मिर्ची और थोड़ी सी घाजर को बारिक-बारिक चौप कर लिया है और एक घरी मिर्ची को इसको मैंने एक पेन में थोड़ा सा तेल डालके हलका सा रोस्ट कर लेंगे और थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि इसका कच्छा पने ना चला जाएगा तो यह क्रिस्पी लगेगी बहुत सारे लोग इसे कच्चा ही बनाते हैं सबजियों को सेखते नहीं है ऐसे ही बारिक-बारिक चॉप कर लिया और आगे की प्रोसेश इसी में करते हैं पर मेरे बच्चों को कच्ची सबजियां जादा अच्छी नहीं लगती हैं ये देखें फ्रेंट से हो गया है इसे में एक बरतन में शिफ्ट कर लूँगे अब इसके बाद इसमें में डालूँगी मेयोनीज और इसमें डालूँगी कुटियोई, काली मिर्ची काली मिर्ची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसके जब भी आप इसमें काली मिर्ची जरूर डाले थोड़ा सा डालूँगी चाट मसाला और बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे हम नमक क्योंकि मैंने नमक पहले भी डाला है पर मुझे ऐसा लगा थोड़ा कम है इसलिए मैं थोड़ा सा और डालूँगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे यह देखे फ्रेंट्स मियोनीज मिक्स होने के बाद आप इसको देख सकते है कितना कलरफूल लग रहा है एकदम क्रीमी क्रीमी दिख रहा है अब इसको में एक साइड में रखके सबकिसे पहले लूंगी ब्रैर्ट ये मैंने वाइड रेड लिये आप ब्राओं ड्रेड भी ले सकते हैं मैंने इसके चारो साइड से कट करके अलग कर दिया है आप नहीं भी करना चाहिए तो आप ऐसे भी बना सकते हैं बर यह जो market में sandwich मिलता है इसमें brown sided हट जाती है तो मैं आपको वैसे ही बनाना बता रही है इसलिए मैंने इसको हटा दिया है और friends में इसको मैंने mayonnaise वाले masala बना के रखा है उसको अच्छे से spread करूँगी और दूसरी bread पर भी अच्छे से spread करूँगी फिर इसको मैं हलका सा roast करूँगी market में जो मिलता है बीना सबजे को पकाए से mayonnaise और काली मिची और चाट मसाला नमक डाल के mix करके इस मसाली को बस ऐसी bread पर spread कर देते हैं और ऐसी cut करके दे देते हैं पर इसको आप ऐसे करके बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा यह देखिए फ्रेंट्स मेरी दोनों सैंड्वीच बनके रेडी हैं अब मैं एक तबे पर थोड़ा सा oil या butter डालके आप इन दोनों bread को सेकेंगे दोनों side सेकेंगे फ्रेंट्स जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी रेसिपी को like, share, comment करें और आप रेसिपी कहां से देख रहे हैं तो आप अपने शेहर का state का नाम जरूर बताएं बेल आइकन का बटन जरूर दबाए ताकि जो मेरी रेसिपी है सबसे पहले आप सब के पास जरूर पहुचे यह देखें फ्रेंट्स यह मैंने एक साइट सिख गया था इसको पलट दिया है और यह दूसरी साइट सिख रहा है इसमें मैंने एक दो बून ओईल और डाला है ताकि इसके जो ऊपर की लेयर है वह एकदम क्रिस्पी हो जाए देखें कितना अच्छा दिख रहा है एकदम ब्राउन गोल्डन कलर हो गया इसका बस यह फ्रेंट्स इसको मैं एक प्लेट में शिफ्ट करूँगी मैंने गेस बंद कर दिया है अब मैं इसको आपको पीस करके बताती हूँ यह देखें कितना easy cut हो रहा है और आप इसकी layer देखें अंदर जो मैंने feeling भरी थे आप उसको देख सकते हैं यह कितना creamy creamy लग रहा है यह पे ना मेरी भाबी की बेटी आई हुई है तो मैं उसको यह खिलांके पूस्थी हूँ कि कैसा बना है अभी नित्या बताएगी मुझे कि इसको यह कैसा लगा है यह देखिए फ्रेंड से बता रही है इसको बहुत अच्छा लगा है जै